नमस्कार दोस्तों, CoachUp Edu एक बार फिर से आपका स्वागत करता है। हमने लगभग लगभग अपना मैजिक मैथ सीरीज जो है वो खत्म कर दिया है। एक आध दो टॉपिक्स बचे हैं, वो इसके पैरेलली चलते चलते बहुत जल्द खत्म हो जाएँगे। दो से चार टॉपिक्स में मुश्किल से बचे होंगे, उससे ज़्यादा आपको और कुछ करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो मुझे क्या दो चार लोगों ने कहा कि इकोनॉमिक्स चालू कीजिए, तो फिर मैं उसी के हिसाब से इकोनॉमिक्स की प्रिपरेशन करके आज चालू कर रहा हूँ, ठीक है। इकोनॉमिक्स क्या है, बहुत आसान सब्जेक्ट है, दिखने में बहुत हार्ड लगता है, एक्चुअल में है कठिन वो, लेकिन अगर आप कॉन्सेप्ट को समझेंगे ना तो कॉन्सेप्ट के हिसाब से बहुत आसान है। अपने दिमाग में बस उसको बैठाइए, कॉन्सेप्ट को क्लियर रखिएगा, आपसे हर सवाल उड़ेगा, ठीक है। बस दिमाग चलाइएगा। चलिए चालू करते हैं। चालू करने के लिए अपने पास सबसे पहले जो बेसिक टॉपिक होता है वो अपन चालू करते हैं इन्फ्लेशन से। इन्फ्लेशन, इसके बारे में मैंने थोड़ा आपको बताया था अपने डेमो लेक्चर में। थोड़ा नहीं जानना है हमको, हमको सब कुछ जानना है, हम, हम सब कुछ बताएँगे, ठीक है। महँगाई, महँगाई, अब महँगाई, इन्फ्लेशन को जानने के लिए इससे पहले आपको दो चीजें जाननी पड़ेगी। पहली होती है डिमांड। डिमांड का मतलब होता है मांग, किसी भी चीज की मांग कितनी है, ठीक है। और दूसरी चीज होती है सप्लाई। ये दोनों फैक्टर्स होते हैं इसके। इन्फ्लेशन जो महँगाई या सस्ता, इन्फ्लेशन या डिफ्लेशन जो होता है उसके मेन फैक्टर्स होता है डिमांड और सप्लाई। सप्लाई को क्या कहते हैं हिंदी में? आपूर्ति, ठीक है। यहाँ तक बातें क्लियर हो गई। क्या होती है ये दोनों, डिमांड समझ में आ गया, सप्लाई समझ में आ गया, ये दोनों फैक्टर्स होते हैं। अब ये क्या होते हैं वो मैं आपको समझाऊँगा। <laughs> जैसे मान लीजिए, मान लीजिए कि एक मार्केट है हमारा, मान लीजिए रायगढ़ ही है। रायगढ़ में क्या होता है कि हमारे पास दस टीवी की मांग है, ठीक है, दस टीवी की मांग है। मैं दुकान में गया, हर दुकान में एक एक टीवी है, ठीक है। ऐसे करके हमारे पास दस दुकान है, दस दुकान में एक एक टीवी है, मतलब सप्लाई कितनी है, सप्लाई पर्याप्त है अपने पास दस दुकानों में, मतलब ये पूरा रायगढ़ में दस टीवी है और हमारे रायगढ़ में दस टीवी की ही मांग है। तो इस केस में क्या होगा, ना इन्फ्लेशन होगा ना डिफ्लेशन होगा, ना महँगाई होगी ना सस्ती होगी, ठीक है। इस केस में ऐसा इसीलिए नहीं होगा क्योंकि क्या है, देखो डिमांड जितनी है उतनी ही सप्लाई है, ना तो महँगाई होगी ना तो सस्ता होगा, ठीक है। कोई चीज अगर, अगर यही बात होती कि रायगढ़ में महँगाई मतलब मांग होती, रायगढ़ में मांग होती दस टीवी की और जो सप्लाई होती रायगढ़ की, रायगढ़ के सारे दुकानों मिला के उनके पास मात्र पांच टीवी होता, तो इस केस में क्या है, इस केस में क्या है कि डिमांड हमारी ज्यादा है, सप्लाई कम है, ठीक है। मतलब अगर ये हजार रुपए की चीज है, एक टीवी मान लीजिए हजार रुपए की है, ठीक है, एक टीवी हजार रुपए की है, तो उसको वो दो हजार में भी बेचेगा तब भी ये लोग लेंगे, क्योंकि भाई मुझे तो जरूरत है और जितना जल्दी जितने में वो बोलेगा मैं उतने में ही लूँगा। ये चीज हो जाती है जब डिमांड ज्यादा रहता है। ये जो साइन दिया ना मैंने, डिमांड जब ज्यादा रहेगा और सप्लाई कम रहेगी तो उस टाइम पे महँगाई बढ़ती है, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देता हूं महँगाई बढ़ती है, ठीक है, इन्फ्लेशन बढ़ता है, ठीक। ये बातें समझ में आ गई आपको। डिमांड ज्यादा रहेगा और सप्लाई कम रहेगी तो जो महँगाई है वो बढ़ेगी। उल्टा केस लेके चलते हैं अगर अपन, यहाँ पे हमारे पास डिमांड है 10 टीवी की, ठीक है, और सप्लाई है वहाँ पे 20 टीवी की, दुकान में 20 टीवी पड़े हुए हैं, लेकिन रायगढ़ वालों को सिर्फ 10 टीवी चाहिए, मुझे 10 टीवी ही चाहिए, उससे ज्यादा नहीं चाहिए। तो वो क्या करेगा, अगर उसकी कीमत है 1000 तो वो 800 में भी मुझे दे देगा। मान लीजिए 700 में उसने खरीदा है तो वो मुझे जस्ट 100 रुपए कमा के 800 में भी या 750 में भी दे देगा। उसको प्रॉफिट नहीं चाहिए, क्योंकि क्या है, यहाँ पे सप्लाई ज्यादा है, मेरे पास सामान भरा हुआ है बहुत ज्यादा, लेकिन लेने वाले नहीं है। तो इस केस में क्या होता है कि महँगाई जो होती है ना, महँगाई गिर जाती है, इन्फ्लेशन जो है वो गिर जाता है। देखो अलग-अलग टर्म से याद करोगे कोई मतलब नहीं है, अलग-अलग टर्म से याद करोगे कोई मतलब नहीं है उसका। आपको बस यहाँ पे एक चीज समझना है कि यहाँ पे इन्फ्लेशन जो है, महँगाई जो है वो बढ़ रही है, यहाँ पे जो, अ, महँगाई है वो घट रही है। बातें क्लियर यहाँ तक? यहाँ पर केस क्या था, सप्लाई ज्यादा थी और जो डिमांड थी वो कम थी। यहाँ तक बातें क्लियर हो गई। अब इसी चीज को अपन बोलते हैं डिफ्लेशन या सस्तापन, या सॉरी मेरे को इसका हिंदी मतलब नहीं पता है, इन्फ्लेशन, इसको डिफ्लेशन कहते हैं जब महँगाई गिर जाती है। अलग से याद मत करो, कॉन्सेप्ट आप बस याद करो कि यहाँ पे अगर डिमांड, डिमांड ज्यादा है, सप्लाई कम है तो महँगाई बढ़ रही है, सप्लाई ज्यादा है डिमांड कम है तो महँगाई घट रही है। बस इससे ज्यादा कुछ नहीं जानना है, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया आपको इन्फ्लेशन का केस। अब चलिए अपन आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ही मैंने आपको दो केस बताए, एक में महँगाई ज्यादा थी, एक में महँगाई कम थी, तो उसी दोनों केस को लेके चलते हैं अपन। ये होता है इन्फ्लेशन का केस, दूसरा होता है डिफ्लेशन का केस। डिफ्लेशन को एक तरीके से मंदी भी तो लिखा जा सकता है, मंदी। अब इन दोनों में आप वो बात समझिए क्या है दोनों में, ठीक है। यदि हमारे पास, ठीक है, हमारे पास इन्फ्लेशन है, हमारे मार्केट में महँगाई अगर बढ़ी हुई है, महँगाई बढ़ी हुई है, महँगाई कैसे बढ़ेगी? महँगाई तब बढ़ेगी जब डिमांड ज्यादा होगी और सप्लाई कम होगी। डिमांड ज्यादा कैसे होगी भाई? अगर मुझे टीवी लेना है तो मेरे हाथ में पैसा होना चाहिए, मेरे हाथ में पैसा रहेगा तभी तो जाके मेरे टीवी का शौक आएगा, नहीं तो पैसा अगर मेरे पास अगर मुझे खाने, मेरे खाने का खर्च तीन सौ रुपए है, ठीक है, मेरे खाने का पर डे का खर्च है तीन सौ रुपए, अगर मेरे पास साढ़े तीन सौ रुपए आता है, सिर्फ पचास रुपए ऊपर आता है, तो क्या मैं टीवी के ऊपर जाऊँगा, क्या मैं फ्रिज एसी को लेने का चाहूँगा? नहीं, बिल्कुल नहीं चाहूँगा, ठीक है। यही केस होता है। यदि अगर मेरे पास तीन सौ रुपए मेरे खाने में एक दिन का खर्च हो रहा है और यदि मेरे पास पंद्रह सौ रुपए आ रहे हैं या मेरे पास हजार रुपए आ रहे हैं, तो ही फिर मैं आगे बढ़ूँगा, मेरे शौक बढ़ेगी, मेरी डिमांड बढ़ेगी, ठीक है। वही चीज है, मेरे शौक जब बढ़ेंगे तब जाके मैं आ, किसी भी चीज की डिमांड करूँगा, ठीक है। बातें क्लियर हो रही है यहाँ धीरे धीरे। बेसिक से अगर हमको थोड़ा सा ज्यादा, थोड़ा सा ज्यादा मिलता है तो हमारी डिमांड नहीं बढ़ेगी, और बेसिक से बहुत ज्यादा मिलता है तो फिर हमारी जो है डिमांड बढ़ती है, ठीक है। तो मैंने आपको यहाँ क्या कॉन्सेप्ट सिखाया कि अगर आपके हाथ में पैसा है तो ही जाके आपका इन्फ्लेशन है वो बढ़ेगा, डिमांड बढ़ेगी, ठीक। यहाँ पे अपन ऐसे लिख सकते हैं पहला पॉइंट को, पैसा रहेगा, ठीक है, पैसा रहेगा तो वो डिमांड बढ़ाएगा, डिमांड बढ़ाएगा तो वो क्या बढ़ाएगा, इन्फ्लेशन को बढ़ाएगा, ठीक। बातें क्लियर, ये पॉइंट क्लियर हो गया। पैसा हाथ में रहा तो मेरी डिमांड बढ़ी, डिमांड बढ़ी तो महँगाई भी बढ़ी। अब इससे बचने के लिए क्या किया जाता है, बैंक क्या करते हैं, ठीक है, इससे बचने के लिए बैंक क्या करते हैं वो जाए। तो देखिए अब अपने में यहाँ पे क्या किया जाता है, अगर इंसान के पास पैसा बहुत ज्यादा आ जाता है, ठीक है, इंसान के पास पैसा बहुत ज्यादा आ जाता है तो वो क्या करता है, बैंक क्या सोचता है कि ये भाई बहुत उड़ रहा है, बहुत ही ज्यादा उड़ रहा है, तो इसके पैसे को ना थोड़ा खींच लिया जाए। तो इंसान कैसा क्या, क्या करता है कि इंसान क्या करता है, जैसे मान लीजिए ये एक बैंक है, ठीक है, बैंक से उसने ले लिया लोन, बैंक से उसने ले लिया लोन। मान लीजिए बैंक मेरे से मात्र दो परसेंट दो परसेंट ले रहा था पैसा, मतलब लोन मैंने लिया, लोन के ऊपर मुझे पर एनम एक साल में मुझे मात्र दो परसेंट देना है, तो भाई हर आदमी उठ के आएगा लोन लेने के लिए, हर आदमी उठ के आएगा लोन लेने के लिए। मान लीजिए उसने पांच लाख का लोन लिया, उसने क्या, मैंने ही लिया पांच लाख का लोन, मैंने पांच लाख का लोन ले लिया, मेरे को जो भी बिजनेस में डालना था मैंने तीन लाख रुपए डाल दिया बिजनेस में, ठीक है, वो चला नहीं चला भाड़ में जाए, मेरे को मतलब नहीं है। बाकी जो मेरे पास दो लाख बचा उससे मेरी डिमांड बढ़ी, उससे मेरी डिमांड बढ़ी ना। मैं सोचूँगा कि हाँ मेरे पास एक एसी होना चाहिए, मेरे पास एक बाइक होनी चाहिए। तो ये जो रहता है ना, लोन्स जितना अगर बैंक देगा तो उससे क्या है, डिमांड बढ़ती। लोन्स भैया बैंक पैसा का पैसा बांट रहा है ना, तभी तो उसकी डिमांड बढ़ रही है। अब क्या करेगा बैंक, यहाँ से बैंक क्या करेगा, अपने रेट्स बढ़ा देगा। ये दो परसेंट पे ले रहा था, अब दस परसेंट पे देगा, ठीक है। जो दो परसेंट पे वो लोन ले रहा था वो अब दस परसेंट पे लेगा, दस परसेंट पे देगा, ठीक है। तो पहले जहाँ पे ये पाँच लोग लोन ले रहे थे, मेरे जैसे पाँच लोग लोन ले रहे थे, अब क्या करेंगे, सिर्फ दो लोग लोन लेंगे जिनको वाकई में जरूरत है, ठीक है, बातें क्लियर। और वो भी ये पांच लाख नहीं लेंगे, मेरे को तीन लाख की यहाँ जरूरत थी, जरूरत भी नहीं थी, मैंने तो ऐसे डाल दिया था। अब जिसको जरूरत है तीन लाख की वो तीन लाख ही लेगा, ना कि वो पांच लाख लेगा, क्योंकि भैया दस परसेंट देना है उसको वापस। मैंने आपको उसमें बताया ना प्रॉफिट और सॉरी परसेंटेज वाला सीन में, क्या बोलते हैं, अगर पाँच लाख का मैं लोन लूँगा तो मुझे हर साल पचास हज़ार रुपए देना पड़ेगा। बहुत बड़ी रकम होती है भाई तो जिसको ज़रूरत होगा वही लेगा यहाँ पे लोन, ठीक है। ये होता है रेपो ऑपरेशंस, ठीक, इसको बोलते हैं रेपो ऑपरेशंस। ये इसका मैं अलग लेक्चर लूँगा रेपो ऑपरेशंस का, बस आप बातों को समझ लीजिए, ठीक है। ये समझ में आया आपको बैंक क्या काम करेगा? तो आपको जो मेन पॉइंट्स मैं यहाँ बताना चाहता हूँ उसको बस ध्यान रखिए। आपको मेरे ख्याल से बातें समझ में आ गई होगी। तो अगर लोगों के हाथ से पैसा घटाना है, अगर डिमांड को मुझे कम करनी, अब यही से चालू कर लेते हैं ना भाई, इन्फ्लेशन कम करनी है मुझे, तो इन्फ्लेशन किससे रिलेटेड? डिमांड से रिलेटेड है, डिमांड कम करना पड़ेगा। डिमांड किससे रिलेटेड है? मनी से, तो मुझे मनी को घटाना पड़ेगा, ठीक है, मनी को खींचना पड़ेगा, ठीक है। खींचने के लिए क्या करेगा वो? रेट्स इंक्रीज करेगा। तो रेट्स को मैं रेट्स ना लिख के रेपो रेट्स लिख देता हूं, ठीक है, रेपो रेट्स इंक्रीज करेंगे, ठीक, या मॉनेटरी पॉलिसी बोल दीजिए, या रेपो रेपो रेट जो भी है उसको क्या बोलते हैं, बढ़ाया जाएगा, ठीक। और तीसरा पॉइंट भी यहां लिख देता हूं मैं, money will be reduced, money को जो पैसा है लोगों के हाथों से खींचा जाएगा। बातें क्लियर यहां तक? महँगाई कम करने के तरीके हमने देख लिए, महँगाई कैसे होता है, ठीक। अब मैं बोलता हूं मंदी का टाइम है, मंदी का टाइम है तो आपको क्या करना पड़ेगा? मंदी का टाइम है मतलब लोगों के हाथ में पैसे नहीं है, लोगों के हाथ में पैसे नहीं है तो क्या है भाई, डिमांड कम है, डिमांड लोगों की कम है। मुझे यहाँ पे जैसे मैंने बताया तीन सौ रुपए मिलना था खाने के लिए, अब मुझे मात्र ढाई सौ मिल रहा है, तो मैं बाइक कार का सपना कहाँ से देखूँगा भाई? मेरे को तो खाने की मारा मारी हो जा रही है, मुझे खाने में पचास रुपए कम ही करना पड़ रहा है, मुझे जो दाल एक किलो खरीदना था अब मुझे आधा किलो लेना पड़ रहा है, अपने खाने में कमी करनी पड़ रही है, तो मैं अब बाइक वाइक एसी की बात तो सोचूँगा ही नहीं, ठीक है। ये होता है मंदी का दौर, ठीक। तो उस टाइम पे लोगों के हाथ में पैसा कम होता है, डिमांड कम होती है। अब डिमांड कम होती है तो क्या होता है, इन्फ्लेशन जो होता है वो भी कम हो जाता है। इन्फ्लेशन जो महँगाई होती है वो भी कम हो जाती है, ठीक है। अब आप इतने काबिल हो चुके हैं कि आप मुझे यहाँ समझा पाएँगे कि मतलब आप मुझे खुद बता पाएँगे यहाँ पे कि इसको, ये जो मंदी का टाइम है इसको हटाने के लिए हमें क्या करना चाहिए। आप सीधा बोलोगे भैया इन्फ्लेशन से मुझे खेलना है, इन्फ्लेशन को मुझे बढ़ाना है। इन्फ्लेशन को बढ़ाने के लिए क्या बढ़ाना पड़ेगा? डिमांड बढ़ाना पड़ेगा। डिमांड बढ़ा दिए, डिमांड बढ़ाने के लिए क्या करना पड़ेगा? पैसा बढ़ाना पड़ेगा। तो अब जो यहाँ पे जो रेट्स जो आप मैंने आपको बताया ना दस परसेंट पे मिल रहा था, वो वापस कितना कर देगा? दो परसेंट कर देगा। अब फिर लोन लेने आएँगे भागे भागे लोग, पैसा बढ़ रहा है भाई ले लो उठा के, क्या दिक्कत है उसमें। तो वही चीज मैं यहाँ पे आपको बताना चाहता हूँ।
रेट्स जो होते हैं, रेट्स जो होते हैं वो डाउन कर दिए जाते हैं, ठीक है। रेट्स जो है उसको डाउन कर दिए जाते हैं। इनडायरेक्टली अगर आप ये बोलें money is given in market, money जो है वो मार्केट में दिया जाता है, ठीक। यहाँ तक बातें क्लियर हो गई मेरे ख्याल से आपको, ठीक है। इन्फ्लेशन का कॉन्सेप्ट इतना था। ये जो रेट वाला आइटम है इसको मैं अलग लेक्चर में बताऊँगा, इसको आप अगर समझ गए तो ठीक है, अच्छी बात है। ऊपर ऊपर का समझ गए होंगे आप लोन लोन वाला, जो अंदर वाली बातें हैं वो मैं अलग लेक्चर में बताऊँगा, ठीक है। अपन अगले टॉपिक पे बढ़ते हैं इस पे, ठीक। चलिए, दूसरी बात जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो मैं आपको बैंकिंग की तरफ से, बैंकिंग का जो काम चलता है वो बताना चाहता हूँ, ठीक है। बैंकिंग कैसे होता है, ये, ये मेरा मान लीजिए एक बैंक है, ठीक। एसबीआई ले लो आप, आरबीआई ले लो, चलो सबसे बड़ा बैंक है। ये क्या है, मेरा बैंक है, ठीक है। तो ये क्या करता है, चलो आरबीआई मतलब आप एसबीआई ही लेके चलो, एसबीआई ज्यादा बेटर रहेगा। एसबीआई, एसबीआई करता क्या है, एसबीआई क्या करता है, मैं उसके पास जाऊँगा, ठीक है, मैंने बोला भैया मेरे दस करोड़ आप रख लो, ठीक, दस करोड़ मेरे पास है नहीं, वो बोलने वाली बात है, मैं बोल दिया उसको ये मैं हूँ, ठीक है, बड़ा पतला बना दिया, चलो कोई बात नहीं। मैं बोला कि सर आप मेरा दस करोड़ रख लो अपने पास और बदले में मुझे कुछ ब्याज दे देना। वो बोला ठीक है सर, मैं आपको बदले में पाँच परसेंट का ब्याज दे दूँगा, ठीक। मैंने बोला ओके सर, कोई दिक्कत नहीं, आप मेरे सामान रख लो। अब ये क्या करेगा, वो बैठे बैठे तो अपना मेरे को ब्याज देगा नहीं, वो अगर इस पैसे को अपने घर में रखेगा तो वो तो मुझे देगा नहीं ना भैया ब्याज। तो वो क्या करता है, दो काम करता है ये, ठीक है। एक काम करता है कि जिनको लोन्स चाहिए, ठीक, ये मैं हो गया डी, डिफॉल्टर नहीं डिपॉजिटर, डिपॉजिटर मतलब आ, देने वाला, ठीक है। मैं अपना पैसा दिया, आप इसको हिंदी में देख लीजिएगा, मेरे को हिंदी में नहीं आता है ये सब चीजें, ठीक है, आपको समझा दे रहा हूँ मैं हिंदी में, आप हिंदी में कन्वर्ट कर लीजिएगा उसको। मैं हूँ यहाँ पे डिपॉजिटर, मैंने अपना दस करोड़ दिया। अब एसबीआई क्या करेगा, उसके पास दो तरीके हैं इसको यूज करने के लिए, पैसा कमाने के लिए। वो क्या करेगा, या तो लोन देगा दूसरे आदमी को, कोई आ गया लोन लेने के लिए, कोई इंडस्ट्री मान लीजिए नवीन जिंदल जी ही आ गए यहाँ पे लोन लेने के लिए, वो उनको लोन दे देगा आठ करोड़ का। चलो वो उन्होंने बोला मुझे आठ करोड़ का लोन चाहिए, ये आठ करोड़ का लोन उसने दे दिया, एसबीआई ने आठ करोड़ का लोन दे दिया, और उसने बोला कि बदले में आप मुझे पंद्रह परसेंट का ब्याज दोगे, ठीक है, बातें क्लियर हो गई, पंद्रह परसेंट का ब्याज दोगे इतना बोला। तो ये दोनों के बीच जो डिफरेंस आता है अपना, इन दोनों के बीच डिफरेंस आएगा दस परसेंट का। इससे क्या है, बैंक अपना काम करता है, अपने एम्प्लॉयज का खर्चा देखता है, अपने पूरा मैनेजमेंट फाइल फाइल दुनिया भर का जो खर्चा है वो इस दस परसेंट में वो देखता है। यहाँ तक बातें क्लियर हो गई। अब क्या होता है, दूसरा केस जो होता है, अगर उसको मान लो कोई लेने वाले नहीं मिलते हैं, कोई भी उसको लेने वाले नहीं मिलते हैं, तो ये क्या करेगा, बैठे बैठे तो नहीं कर सकता ना भाई ये अपना, मतलब बैठे बैठे तो उसको पांच परसेंट का मेरे को ब्याज देगा नहीं वो, तो वो क्या करेगा, गवर्नमेंट सिक्योरिटी में अपना पैसा लगाएगा। ठीक है, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज क्या होती है इसके जस्ट बाद में आपको बताऊंगा। ठीक है, आप इतना अभी समझ लो, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में अपना पैसा लगाएगा। चलो बता ही देता हूँ, गवर्नमेंट सिक्योरिटी जो होता है एक इस टाइप का लीगल पेपर होता है। ठीक है, मान लो गवर्नमेंट ने टैक्स कलेक्ट किया, गवर्नमेंट ने टैक्स कलेक्ट किया कि दस करोड़ का टैक्स मैंने गवर्नमेंट ने कलेक्ट कर लिया है सारे आदमी लोग से, दस करोड़ का गवर्नमेंट ने टैक्स कलेक्ट कर लिया। अब वहां कुछ बनाने का काम होगा, रोड बनाने का, बिल्डिंग बनाने का, ये टोटल जो रेवेन्यू होता है उसने रेवेन्यू में पंद्रह करोड़ खर्चा करना पड़ा, तो भाई पांच करोड़ तो उसके पास कमी हो गई ना। अब उसको पांच करोड़ कहीं से चाहिए, वो पांच करोड़ लेने के लिए वो क्या करता है, एक इस टाइप का पेपर होता है वो छापता है। ठीक है, यहाँ पे लिखा होता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, इस टाइप का पेपर वो छापता है। यहाँ पे पैसा लिखा रहता है, मान लो कितने कमी हो रही है, पांच करोड़, तो ये लिखा रहेगा पांच करोड़, और यहाँ पे टाइम नीचे दिया रहता है दस साल, पांच साल, दो साल, जितना भी उसको मन हो वो दिया रहता है। ठीक है, तो इसको अपन कहते हैं मैच्योरिटी। टाइम जो रहता है इसको अपन कहते हैं मैच्योरिटी। इतने दिन में वो मैच्योर होगा। और नीचे में एक और चीज दी रहती है जो परसेंट रहता है, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज का परसेंट बहुत कम रहता है, मान लो तीन परसेंट इसमें दिया होगा। ठीक है, तो तीन परसेंट पर एनम के हिसाब से दस साल बाद वो मुझे देगा। तो अब तीन परसेंट जब तक इसको मिलता है तब तक उसको शायद कोई बोरोवर मिल जाए, तब तक तो ये चलाएगा। अब कैसे करेगा भाई, इसके पास उपाय नहीं, कोई लेने वाला आ नहीं रहा है पैसा। तो तीन परसेंट यहाँ मेरे को देगा और दो परसेंट अपने जेब से भरेगा, फिर उसको कोई अगर बोरोवर मिल जाते हैं तो फिर अपना कमाई करेगा। इस तरीके से बैंक चलता है। ठीक है, बातें क्लियर हो गई यहाँ तक। अब आगे बढ़ते हैं, चलिए। अब एक बात आती है बैंकिंग के अंदर में ही, इसको मैं यहां लिख देता हूं reserve ratio. Reserve ratio, reserve ratio आपको नाम से ही समझ में आ रहा होगा कि मतलब इतना पैसा जो है ना, जितना मेरे पास पैसा आया है, ठीक है, जितना पैसा मेरे पास आया है उसका कुछ अमाउंट मुझे बचा के रखना पड़ता है। तो वो दो तरीकों से बढ़ते हैं, दो तरीकों से बढ़ते हैं। एक होता है सीआरआर, इसको बोलते हैं कैश रिजर्व रेशियो। मैं लिखूँगा नहीं, मैं आपको बता दे रहा हूँ। इसको बोलते हैं कैश रिजर्व रेशियो, ठीक है। मतलब इतना पैसा, ये जो आपका लिमिटेड, जैसे मान लो आपको समझ लो आपके पास टोटल 100 करोड़ है आपके बैंक में, ठीक है, एसबीआई है, आप मान लो एसबीआई है, आपके पास 100 करोड़ है, तो 100 करोड़ का लगभग लगभग 4% जो होता है वो आपको बचा के रखना पड़ता है सिर्फ कैश के फॉर्म में, वो आप कहीं नहीं लगा सकते, ठीक है। वो किसके पास जमा रहता है? वो रहता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास जमा हो जाता है। बातें क्लियर? ये जो रहता है RBI, reserve bank of India को जो 4% अमाउंट रहता है वो आपको जमा करना पड़ेगा, ठीक है। दूसरी बात आती है एसएलआर, इसको मैं लिख देता हूं, थोड़ा प्रोनाउंसिएशन इसका गड़बड़ है, statutory, statutory liquidity ratio, statutory liquidity ratio होता है, ठीक है। एसएलआर का मतलब ये क्या होता है, ये लगभग लगभग होता है 20%, 18 से 20%, 22% आसपास तक का होता है। मैं इसको अभी 20% मान के चलता हूँ, ठीक है। मतलब इस 100 करोड़ का जो 20% है वो आपको किस फॉर्म में रखना है, ये मैंने आपको बताया ये किस फॉर्म में रखना है, ये सिर्फ आपको कैश रखना है सीआरआर को, ठीक। एसएलआर जो होता है, एसएलआर को आपको किसमें रखना पड़ता है, एक आप गोल्ड के फॉर्म में रख सकते हैं, ठीक है। अभी मैंने आपको बताया गवर्नमेंट सिक्योरिटी, उसके फॉर्म में रख सकते हैं, ठीक है। तीसरा मैंने आपको बताया कैश के फॉर्म में रख सकते हैं। ये सब तरीके होते हैं रखने के, ठीक है। अब यदि वो गोल्ड है तो गोल्ड का प्राइसेस हो सकता है कि मार्केट बढ़ जाए तो उसमें प्रॉफिट हो सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो एसएलआर होता है उसमें प्रॉफिट की जो वैल्यू रहती है, प्रॉफिट यस होता है। जबकि आरबीआई होती है, आरबीआई की वैल्यू मतलब ये जो सीआरआर होता है उसमें प्रॉफिट आप नहीं कमा सकते, वो चुपचाप जाके जमा हो जाएगा, उसमें प्रॉफिट नहीं होता है। गोल्ड की मात्रा बढ़ सकती है, उसकी वैल्यू बढ़ सकती है, तो गोल्ड में आपको मिल जाएगा, प्लस गवर्नमेंट सिक्योरिटी में आपको इंटरेस्ट मिल रहा है, उतना पैसा आप दे रहे हो उसमें, तो वो भी बढ़ जाएगा बेशक, ठीक है। तो इसमें प्रॉफिट हो सकता है, इसमें नहीं हो सकता। ये चीज आपको समझना था, बहुत प्यार से मैंने आपको समझा दिया है सीआरआर और एसएलआर के बारे में, ठीक है। ये बातें हो गई, और कुछ इसमें जानने लायक है क्या? और कुछ नहीं, इसमें मेरे ख्याल से और कुछ जानने की जरूरत नहीं है आपको। हाँ, और कुछ जानने की जरूरत नहीं। हाँ, एक चीज जानने की ये जरूरत है कि ये क्यों रखा जाता है, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, I am sorry भूल जा रहा था मैं, ये रखा क्यों जाता है। देखो जैसे अभी येस बैंक का केस हो गया, येस बैंक के केस में क्या हुआ, ये हो गया मान लो बैंक है, यस बैंक, ठीक। इसमें तीन लोगों ने अपना पैसा जमा किया था दस दस करोड़ रुपए, ठीक है, अच्छी बात है, तीस, दस दस करोड़ तीन आदमियों ने जमा किया था। इसने एक आदमी को दे दिया पूरे के पूरे तीस करोड़, ठीक, इसने पूरे के पूरे तीस करोड़ दे दिया। अब कहीं से उड़ती उड़ती अफवाह मिल गई कि यस बैंक डूबने वाला है, ठीक है, यस बैंक डूबने वाला है। तो क्या करेंगे, इन्होंने जो अपना पैसा लगाया है वो तो चुपचाप जाएँगे भागते भागते उसके पास, नहीं तुम मेरा पैसा अभी के अभी दो। तो ये तो इनसे मांग सकते हैं, लेकिन ये उसको नहीं मांग सकता ना वापस लोन से। जिसको उसने लोन दिया है उससे तो पैसा वापस नहीं मांग सकता, वो कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ है, उससे पहले वो मांग ही नहीं सकता। तो इसको अपन, इस केस को अपन बोलते हैं बैंक फेलियर, बैंक फेलियर, ठीक है। बैंक जब फेल हो जाता है उसको अपन कहते हैं बैंक फेलियर। ये बातें थी, ठीक है। तो बैंक फेलियर के टाइम पे क्या होता है कि वो तुरंत तो ले नहीं सकता, इसीलिए जैसे यहाँ 20 हो गया और ये 4 हो गया, लगभग 24% आरबीआई बोलती है कि आप उसको रिजर्व करके रखो, क्योंकि अगर ऐसा कुछ सीन होता है, ऐसा कुछ सीन होता है तो आप जो लेने आ रहे हैं ना आपसे पैसा, उनको कुछ तो पैसा दे के आप शांत कर सको। बातें क्लियर हो गए? कुछ तो पैसा दे के आप उसको शांत कर सको, बाकी आरबीआई देखेगी। यहाँ तक क्लियर हो गया आपको? मैंने बैंकिंग का लगभग आपको हर चीज बता दिया है, ठीक है। रेपो रेट वगैरह है वो मैं अलग क्लास में बताऊँगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तीसरा चीज जो अपने को जानना था वो था लायबिलिटी। लायबिलिटी मतलब अगर आपने कभी नोट देखा है, नोट तो बेशक देखा होगा, लेकिन एकदम ध्यान से देखा होगा तो सौ रुपए के नोट में लिखा रहता है, गवर्नर द्वारा लिखा रहता है, ठीक है, मैं धारक को सौ रुपए अदा करने का वचन देता हूँ, इस टाइप का, तो उसी को बोलते हैं लायबिलिटी। मतलब मैं उस चीज को दिखाऊँगा तो आपको मुझे पैसे देने पड़ेंगे, उसको बोलते हैं लायबिलिटी। ये दो टाइप के होते हैं, ये दो टाइप के होते हैं। एक होता है डिमांड लायबिलिटी, डिमांड लायबिलिटी मतलब दायित्व लिख दे रहा हूं ना मैं यहाँ पे। एक होता है डिमांड लायबिलिटी, दूसरा होता है टाइम लायबिलिटी, ठीक है। डिमांड लायबिलिटी में क्या होता है कि जब आपको डिमांड है, मैं जब बोलूँगा मुझे पैसा चाहिए, मतलब मुझे पैसा चाहिए, उसी के उसी वक्त मुझे मिलना चाहिए, उसको कहते हैं डिमांड लायबिलिटी। इसमें क्या आते हैं, करंट अकाउंट आ गया, सेविंग अकाउंट्स आ गया, इस टाइप के जो सीन होते हैं उसको अपन बोलते हैं डिमांड लायबिलिटी। दूसरा हो गया DD, demand draft, demand draft. अगर इन तीनों को आप, इन तीनों के, ये तो आपके रहते हैं, ये डीडी को अगर आप जाके दिखाओगे मुझे पैसा दो अभी, तो उनको देना पड़ेगा अभी, इस चीज को कहते हैं डिमांड लायबिलिटी, ठीक है।
अपने अकाउंट से भी पैसा निकालना है, एटीएम डालो निकालो, आपको पैसा मिलेगा, मतलब मिलेगा, वही चीज़ होती है डिमांड की। दूसरी होती है टाइम लायबिलिटी। टाइम लायबिलिटी मतलब ये होता है कि आप टाइम से पहले उसको नहीं निकाल सकते। यदि आप टाइम से पहले निकालते हो तो जो प्रॉमिस्ड अमाउंट है उससे आपको कम मिलेगा। जैसे आपको सौ रुपए का कोई चीज़ का एफडी किया गया है, आपको उसमें छह परसेंट का इंटरेस्ट देने का बात हुई है, तो आप अगर उसको छः सॉरी छः परसेंट की बात हुई है और दो साल की बात हुई है, आप छः महीने में जाके अगर बोलते हो कि मुझे आप वो पैसा दे दो वापस, तो वो छः परसेंट आपको नहीं मिलेगा, एक या दो परसेंट या तीन परसेंट आसपास मिलेगा। ठीक है, इसको बोलते हैं टाइम, मतलब इसको आप टाइम के पहले नहीं निकाल सकते। तो टाइम मैच्योरिटी में क्या क्या आता है, टाइम लायबिलिटी में आता है fixed deposit, fixed deposit, recurring deposit, लिख देता हूं रिकरिंग डिपॉजिट, ठीक है, ये सब चीजें उसमें आती हैं। बातें क्लियर हो गई। एक सिंपल क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पे एक चीज बता दूंगा कि जो डिमांड लायबिलिटी होती है ना, डिमांड लायबिलिटी होती है वो हमेशा टाइम लायबिलिटी से छोटी होती है। ऐसा क्यों? ऐसा क्यों? क्योंकि जो ये करंट अकाउंट सेविंग अकाउंट्स है ना, ये आपको लगभग लगभग तीन से चार परसेंट का ब्याज देते हैं, तो लोग इसमें कम पैसा फंसाते हैं। और ये जो एफ डी आर डी वगैरह होते हैं, ये लोग लगभग सात से आठ परसेंट का ब्याज देते हैं। तो भैया पैसा तो आपको ज्यादा यहाँ मिल रहा है, आप वहां क्यों डालोगे? इसलिए लोग अपना ज्यादा पैसा यहाँ बांटते हैं और कम पैसा यहाँ रखते हैं, जो कि डेली यूज के काम के लिए निकल जाता है। बातें क्लियर हो गई यहाँ तक? बस इतना चीज था लायबिलिटी के लिए। ठीक है, अगले टॉपिक पे आते हैं। चौथा पॉइंट जो होता है वो होता है open market operations. Open market operations, अब ये क्या होता है और ये किसके द्वारा किया जाता है? ये किया जाता है बैंक के द्वारा। ठीक है, एक चीज को समझिएगा, ये हमारे पास हो गया एसबीआई, ठीक है, यहाँ पे एक हो गया आरबीआई, और यहाँ पे आ गया हमारा कस्टमर। ठीक है, यहाँ पे आ गया कस्टमर। अब क्या होता है, बैंक बैंक को अगर नॉर्मली लोन लेना है तो उस केस में दूसरा होता है repo rate, sorry bank rate का केस होता है। रेपो, अगर बैंक को नॉर्मली 28 दिन तक के लिए, 28 दिन या उससे कम, 28 दिन का जो रहता है उसको अपन बोलते हैं शॉर्ट टर्म, 28 या उससे कम, 28 से ज्यादा हो जाता है तो उसको अपन कहते हैं लॉन्ग टर्म। ठीक है, तो आरबीआई का जो सीन है, अगर बैंक को इससे पैसा लेना है, ठीक है, बैंक को अगर पैसा लेना है आरबीआई से, तो बदले में कुछ इसको जमा करना पड़ेगा।
गवर्नमेंट सिक्योरिटी वगैरह जमा करना पड़ेगा, ये चीजें होती है, ठीक है। यहाँ तक बातें क्लियर हो गई। अब ओपन मार्केट ऑपरेशन जो होता है वो होता है पैसा खींचना या पैसा बांटने की तरकीब, जो मैंने सबसे पहले आपको बताया शुरुआत में, मैंने आपको बताया ना इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन को टारगेट करना है तो वो कैसे किया जाएगा, ओपन मार्केट ऑपरेशन के थ्रू ही किया जाएगा, ठीक है। अगर आरबीआई को देख रहा है मार्केट में भैया पैसा बहुत कम हो गया है, पैसा बहुत कम हो गया, मुझे पैसा चाहिए, मतलब मुझ-, मुझे लोगों के हाथ में पैसा देना है, उनकी डिमांड बढ़ानी है, तो क्या करेगा आरबीआई जो है वो अपनी रेपो रेट कम कर देगा, ठीक है। रेपो रेट कम कर देगा तो कम रेट में एसबीआई इससे पैसा लेगा और कम रेट में लोगों को बांटेगा, ठीक है, बातें क्लियर। कम रेट में लोगों को लोन्स के थ्रू में बांटेगा तो लोगों के हाथ में पैसा आ गया, उसके बदले में इसने इससे गवर्नमेंट सिक्योरिटीज वगैरह ले लिया होगा, ठीक है। ये जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज वगैरह ये लेते हैं इसी को अपन कहते हैं open market operation. Government securities मतलब ये सब जो डीलिंग होती है ना, जहां पे होती है उसी को जो प्रोसेस होता है उसको अपन कहते हैं ओपन मार्केट ऑपरेशन। यदि इसका उल्टा केस है, यदि इसका उल्टा केस हो जाता है, अब यदि दूसरा केस लेके चलें अपन, तो दूसरे केस में क्या होगा कि अगर लोगों के पास बहुत पैसा है, लोगों के पास से पैसा मुझे खींचना है, ठीक है, लोगों के हाथों से पैसा मुझे खींचना है, तो आरबीआई क्या करेगा, अपने रेट्स को बढ़ा देगा। आरबीआई क्या करेगा, अपने रेट्स को बढ़ा देगा। तो जो लोग यहाँ पे रेट्स, मैं यहाँ लिख देता हूँ, रेट्स को बढ़ा देगा, तो एसबीआई क्या है, इससे कम पैसा लेगा, ठीक है, और लेगा भी तो हाई रेट में लेगा। ये हाई रेट में ले रहा है तो ये भी कस्टमर को हाई रेट में देगा, हाई रेट में देगा तो कस्टमर जो जहां पे 10 लोग लेने वाले थे वहां सिर्फ 2 लोग लेंगे, तो कस्टमर के पास पैसा ऑटोमेटिकली मार्केट में कम हो जाएगा। बस इन्हीं सब चीजों को अपन कहते हैं ओपन मार्केट ऑपरेशंस, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, मैं यहीं पे एंड करता हूँ। कल फिर दोबारा नए लेक्चर के साथ आऊंगा, उसमें देखेंगे अपने क्या क्या डिस्कस करना है, आगे की बातें हम वहां करेंगे। आपको और कुछ जरूरत नहीं है, हर चीज मैं आपको पढ़ाऊंगा, कर्व वर्व से लेके दुनियादारी, जो income, income, income distribution curve, Lorenz curve वगैरह दुनियादारी जो भी है ना, सब मैं आपको बताऊंगा। बस आप बैठ के देखते रहिएगा, ठीक है। चलिए फिर कल मिलते हैं नए लेक्चर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।